हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने Poco M6 Android मुबाइल फोन में आप अपने मुबाइल फोन में साइड बैक सेट कैसे कर सकते हैं आज के इस वीडियो में मैं आपको डीटेल में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं देखे इसके लिए आपको मुबाइल फोन का सेटिंग पेज सबसे पहले ओपन करना है इसमें आपको सबसे उपर सर्च सेटिंग पे सेलेक्ट करना है यहाँ पे सबसे उपर सर्च बार में आपको लिखना है system navigation ठीक है तो आपको नीचे की साइट system navigation का यह option दिखाई देगा इससे select करना है अब आपको यह page आएगा देखे इसमें आपको जो नहीं gesture का option है gesture पे आपको select कर लेना है तो इससे क्या होगा आपके mobile phone के नीचे की जो आपके 3 ब cotton होते हैं तीनों बटन गायब हो जाएंगे तो इस तरी किसा आपके mobile phone में sideback सेट हो जाता है अब दीखे mobile phone को sideback की तरह use कैसे करना है यह मैं आपको समझा दो आपँ देखे, मुवैल फोन के left side से और right side से आप मुवैल फोन को बैक कर सकते हैं, ठीक है, कैसे, मुवैल फोन के ऊपर से नीचे कहीं से भी, आप इस तरीके से किनारे से उंगली को रखके खीचेंगे, और देखे, यह back बटन यहाँ पर काम करना है, खीचने पर अब इसे छोड़ देना है, तो आपका फोन बैक पेच पे चला जाएगा, इसी तरीके साब right side से भी कर सकते है तो हमारा फोन बैक पेच पे आ चुका है, तो इस तरीके से आप अपने मुवैल फोन में side back setting को set करके use कर सकते हैं, ठीके